कॉर्च तूर स्टार्ट है सबसे पहले से और धैजे मैंने हमारे कॉलेज में थीलियों कि नियुपकेत सबसे पहले ऐता है यह फार्मसी पर द्रॉमसी जाय Ms.श साथमों दीब रसे चेह स कहनं कर हुएंactions अब सकते हैं यह को सी मीट्यों होग मैं प्रया को अब सब्सक्राइड कि अबसे सब्सक्राइड़ से अब ये क्या है और 2nd floor भी है इसके उपर के 3rd floor भी है और उपर जादा classes नहीं है नीचे ही main classes होती है नीचे ही सारी classes आ जाती है यह second year की class है और second year first class है मतलब first class है gate से गुशते ही और यहां पर कुछ lockers भी है यहां पर हम लोकर ले सते हैं पर अभी तो हमाई seniors ने occupy कर रहा है और यह हमाँ first year की class और यहां पर अब हमें almost एक साल होने वाला है इस class में बैठे बैठे पहले हम उपर बैठे थे पर हमारे यह class होगी है और classes देखे जाए तो बहुत बहुत बड़ी सी है और बहुत अच्छी है मतलब class तो बहुत maintained है a podium है सब कुछ है mic wipe system everything is connected और प्रोजेक्टर का भी system अभ everything हमारे class में है और speaker system सब कुछ install करवाया गया है तो everything is good उसके बाद हमारे class के बिल्कुल सामने ठीक सामने हमारे 4th year की class है 4th year BHMS की class लगती है और यहां पे seniors बैठे है मैं अंदर नहीं गई नहीं तो ऐसे नहीं गई इसके पाद यह corridor है इसके थू हम एक पीछे से रास्ते से हम जा सकते हैं और एक पीछे का रास्ता आजाता है कॉलेज का जो जादा डिसकोवर्ड नहीं है यह से कह सकते हैं तो यह में बहुत बड़ी बड़ी सीरी आए जिसके थू भी हम उपर जा सकते हैं पर यह पीछे से हुआ ठीक है तो एक पीछे का रास्ता है पूरा और यहा इसके अलावा यहां फामस्य के दूसा गेट भी है जिसमें इसके अलावा यहां से सीरिया अपर चटके ड्रीया में गई थी इसके बाद यह सीरिया हमें दूसरे अर्या में लेके जाएगी सामने वाटर कुलर है अगर आपको देखना है तो पानी की आपको कोई कमी नहीं हैं कोई दियुक्न आपक आप कहसाथ दिाय Push दी कामने है अरच के वाहम है और उसाइड आपको पाने में नहीं है ऊच्छी से और उसके बाद में लिफ्ट्स है और जिल्सक्रावा के तैम आच साईन, आई-पिडि एडिया उसको आपको फोघं़र, शेन, जिल्पम फिरो अपर जाते हैं लाप्स में और मतलब यह फिक्वेंट ली मुवड एरिया है हम यहीं पर घुमते रहते हैं इसके लावा यहां पर कुछ और रूम्स है जो मैंने यूजरी बंधी रेखे हैं पता निंके क्या काम है निष्ट नहीं जो खूला रहते हैं लेकिन मैं कबई अंदर नहीं गई क्योंकी पता नहीं पता हMs प्तला मुझे जानता ऑट रूम्स तो इसलिए मैं जा नहीं पाई लावा मैं आपको बताओंगी कि हम लोग खेलते हैं यह है भानुआ शिवानी मेभी यह लोग लैप से आ रहे थे और उसके बाद यह है एडिया जहां पर हम लोग खेलते हैं यूजली तो यहां हम बैडमिंटन और वाली बॉली बॉल और पक्रम पकड़ाई और में चोटे मोटे गेम ख यहां पर जाने के लिए बैक एरिया है यहां पर जाके जहां से आप वापस तेन जगह पहुंच सकते हैं जिसके अगर इस साइड जाएंगे हम लेफ साइड तो आपको बहुत ज्यादा मतलब लाप्स और मतलब इसे साइड होगा इसके बाद यह वाला एरिया में बहुत प तो मेंली हम यहां पर होते हैं कभी कबार और यहां कुछ बच्चों ने समान रखे होगा है कि इस लिए बच्चे खुदी अपने घर से समान ले आता है खेलने के लिए और हम उसको तच्छनी करना चाहिए तो हम चलते हैं आगे की तरह और आगे आप देखोगे कि आगे य तो इसलिए बहुत अच्छे से सजाद हजा के रखा हुआ है और मुझे याद है जब मैं अडिमेशन करवाने आई तो मैं सबसे पहले मैं यही आई थी क्योंकि यहां कॉन्फरेंस रूम में हम लोगों को बुलाया गया था और यह कॉन्फरेंस रूम है तो यहां आज पास पर सीडेया होंगी। उन सीड cutting 대해서 हम उप जा सकते हैं और से हम सीडेयों से उसके यहां पर चोटा सा अर्बेरियम गार्डन भी है और स Video सुंदर बाला अर्डन में लहां फियां सूंदर वाला अधर एधर है और यहां पर अधी के इसके बाद मैं आपको दिखाती है उपर का एरिया तो अवेसल आप सीरियो चलते हैं तो यह है जाए लिफ्ट से भी आसकते हो जो मैं निफ्ट दिखाई ती वही सेम लिफ्ट है और यहां पर में फर्स्ट फ्लो पर आपको लाइबरेरी मिलेगी और हमारा फामसी का लैब मि उसके अजन की इस और फामसी लैब मिलेगी और फामसी लैब में अ कब दोemi और माम और सर का भी कबिडिसे में बन फरामसी लाप में हम मेनी मेडिसिन बनाते हैं और यह योधी हैं फरामसी लाप में बहुत साई सपैसिमेंस से से सब बहुत साुच की ब्रेषीजीं ब्रयFranka बहुत सारी स्टूल्स भी पड़े और वैसे अमारे फारमसी लाब फोड़ी सी छोटी है तो सारे बच्चे एक बार में नहीं आते हम लोग बैस्टेज में होके जाते हैं लाब में फारमसी लाब में यहाँ फारमसी अरे सर्वीय में बहुत मुशकिल से शूट किया है बिना स यहां पर आप देख सकते हैं सामने और मेडिसिन बनी बनाई भी पड़ी है आज मतलब वो चीजे कि हमें पता लग सकते हैं इसके बाद यहां पर बीकर्स यह सब अवरीधिंग जो भी हमें इसके बात हम सेके प्लो पर सकते कि यहां को यहां पर चुच काम अएप्टोर यहां कामने हृता है यहां मति डीचल आंपने भी हमारे मेडिक की लिए अगर देपार्टमेंट्र यह topics आगे आएंगे और यह practice of medicines मतलब यहां पर ऐससे हैं जो मैंने mainly खुले हुए नहीं देखें इसके अलावा यहां पर एक academic room भी है तो यहां पर कोई दिक्कत होती है वो भी हम देख सकते है caretaking branch है और यह सब यहां से एक view है और ठीक है उसके बाद अगर हम यहां से जाए तो यह चोटा से area जिसके तो अगर हम नीचे देखे तो जहां हम खेलते हैं वो चीज हम देख सकते हैं उपर से और उसके बाद अगर हम अंदर जाए तो हम same वहीं पर आ जाएंगे जहां pharmacy lab हम देख रहे थे तो यह उसी का पीछे वाला area तो यहां पर सेम जगह जाने के लिए बहुत सारे तरीके हैं और मुझे याद है हम यहां पर ही को एक जगह थी जहां पर हम फीज भरने के लिए आए थे यह फीज कुछ करवाने आए थे क्योंकि यहां पर account का branch है नीचे जाए और उपर जा सकते हैं नीचे जाएंगे तो नीचे जाएंगे तो नीचे जाएंगे तो उपर जाएंगे तो उपर जाएंगे तो उपर जाएंगे तो उपर जाएंगे तो सेकेंड फ्लो पे फीजिलोजी लाब है हमारी देपार्टमेंट और बायो केमिस्ट् यहीं पर किसले खाई थी मुझे याद ने लेकि मैंने यहाद खाई थी सबसे पहली बार तो यह है Department of Anatomy और यह यूजली बंद रहता है क्योंकि पता नहीं हो सकते हैं उनको डर है कि यहां से भाग जाया जैसे किसी में हार्ट होगा, इंटरस्टाइन होगा, लंग्स होगा, सब में कुछ ना कुछ है इसमें प्रेजेंट तो अभी हमें यह सब दिखाया नहीं गया है उसके लावा बहुत सुंदर-सुंदर चार्ड्स भी है उसके बाद हम अनाटमी लाप से निकले तो यहां हम Department of Physiology and Biochemistry है और यहां पर सबसे पहले स्वागत करते है रेड और यह लो कलेश हमारे डश्बिंस उसके बाद यह है हमारा Physiology और यह है Biochemistry और यहां पर बहुत साइपाटर्स, you know, experiments करने के लिए और बहुत सारे models यह सब रखे गए है और जिससे हमें अच्छे से, you know, समझा सके माम और बता सके इसके लावा यह बच्चे हैं यहां पर बैठे हुए हैं पढ़ने के लिए माम का इंतजार करते हुए यहां कुछ बुक्स भी पढ़े हैं अभी खाली पढ़े हैं कभी कभा यहां बुक्स इसके लाव यहां पर बी अपटा यह नहीं पता किस यूज नाता यह एक और एक है एक और है को एंटी है जहां से एंटी ले सकते जिसके एक साइड हो हमारा हर्बल कारडन जहां पर हमारे जो फार्मेसी अली सर ने सर हैं उन्होंने बहुत सार बांट लगाए हुए है और उसके अलावा दूसी साइड वापस एक वेटिंग एरिया है उसके अलावा एक कोवेट टेस्टिंग सेंटर है बिल्कुछ सामने जहां यूजली नहीं जाते हैं पर कभी कभार तो उसका एक एरिया है और उसके अलावा यहां पे सेकिंड फ्लोर पे डिपार्टमेंट तो यह सब हमारे लिए बिल्कुल न्यू है तो यहां पे भी मी फ्रेंड कुछ करने आई थी किसी टीचर को बुलाने तो मैंने इसले सो शूट कर लिए लिए हम यहां बिल्कुल नहीं आते हैं और डॉक्टर बैठे होते हैं बहुत अच्छा बहुत शांती होते हैं यहां है उसके बाद इसके ठीक सामने कुछ operation rooms भी है जहां पे भी हम लोग बिल्कुल नहीं जाते हैं तो मुझे इसका बिल्कुल idea नहीं है उसके बाद इसके third floor पे कुछ nursing department है और यहां पे भी बहुत से clinics और हैं मतलब you know कुछ कुछ rooms है duty rooms जहां भी हम लोग नहीं जाते हैं frequently तो इसलिए यहां कभी मुझे कुछ idea नहीं है यहां पे क्या होता है और यहां पे थोड़ी बहुत से strictness भी होती है तो इसलिए हम लोग usually यहां नहीं आ पाते टीचर्स और को बुलाने के लिए होता है तो हम जाते हैं वरना नहीं और इसके बाद इसके नीचे से अगर एक सीरि हैं तो अगर इस सीरियों से नीचे जाएंगे तो आपको आप हमारा हर्बर गार्डन मिलेगा तो यह एक एरिया है तो यहां पे सर्जरी वार्ट्स और पेडियाटिक वार्ट्स यह सब भी है सब कुछ मैंटेंड बनाया गया है तो यही है एक छोटा सा हमारे मेरे कॉलेज का टूर और यहां पे बहुत से एरियाज अभी भी है जो अभी भी हम डिस्कवर कर रहे हैं पीछे के जहां चुपते हैं और बाते करने के लिए जाते हैं जो मुझे अभी नहीं दिखाने चाहिए आप खुदा करना कहां पे होगे तो तो यहां पर दो कॉरेश तो